हतेली में कभी-कभी रेखाओं से कुछ विशेश निसान बन जाते हैं फस्त रेखा जोतीस के अनुसार रेखाओं से बने इन निसानों का हमारे जीवन पड़ भी बहुत ही गहरा असर पड़ता है कुछ निसान सूब होते हैं और कुछ निसान असूब होते हैं आज हम यहाँ पर हतेली में बनने वाले 10 खास निसान और उनसे मिलने वाले सूब असूब फल के बारे में आप से डिसकस करने वाले हैं हेलो दोस्तों आप सभी का The Divine Soul में बहुंद बहुंद स्वागत करती हूँ यदि आप चैनल पे पहली बार आये हो तो चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले साथ ही नोटिफिकेशन बिल को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले हर लेटिस्ट वीडियो की जानकाड़ी आप दक ततकाली पहुंच सके दोस्तों हमारे हातों में बनेवे इन निसानों का हमारे जीवन पे बहुत ही अलग-अलग प्रभाव होता है और इसका अलग-अलग रिजल्ट भी देखने को मिलता है आज हम जानते हैं ऐसे दस निसान के बारे में जो हमारे जीवन को अलग-अलग तरीके से प्रभावित खरते हैं यहनि किसी भी व्यक्ति के हाथ में मंदिर जैसा निसान बनावा मिल जाएं तो समझ लेना चाहिए कि वो सरुस्रेश्ट पद को प्राप्त करने वाला है और हर ऐसो अराम ऐसे लोगों को मिलता है त्रिसूल का निसान भाग्य साली लोगों के हाथों में होता है इस निसान के असर से व्यक्ति जीवन में सभी सुप्स विधाएं और मान और सम्मान की भी प्राप्ति करता है अंड़कार निसान हतेली में जिस भी परवत पर या रेखा पर होता है उसका सुब असर कम करता है आमतौर पर ये निसान अच्छा नहीं माना जाता है जिस वैक्ति के हाथ में रत का निसान होता है वो किसी राजा के समान जीवन जीता है आमतार पड़ किसी राजा के हाथ में रत का निसान बनता है तलवार के निसान को असुब माना जाता है उन्हें जीवन में कई प्रकाड के संघर्षों का सामना करना पूलता है यदि आपके हाथ में स्वास्तिक का निसान है तो इसे बहुती पुझे नियो और पवित्रे चिंEL माना जाता है जिन भी लोगों के हाथों में स्वास्त्य कर निसान पाया जाता है वे धर्म के छेत्र में कारिये करते हैं समाज में मान और सम्मान की प्राप्ते भी करते है हतेली में जिस रेखा या परवत पर व्रिक्स बन जाता है उसके सुब फलो को वो बढ़ा देता है ये बहुती सुब निसान माना जाता है जिन लोगों के हाथों में हाथी का निसान पाया जाता है या चिन्ह पाया जाता है उन्हें गनेयजी की किरपा से सभी राजकिय सुख और सुईनाय प्राप्त होती हैं। यह तो मचली बहुत ही चमतकारिक निसान माना जाता है। जिन लोगों के हातों में भी यह निसान बन जाता है। उनके जीवन में कई चमतकारिक घटनाएं घटती रहती है। सबसे लाज और सबसे इंप्रेसिव है यह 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 आपकी हातों में भी जहंडे का निसान है। तेली में किसी खास हिस्से में जंड़े का निसान का बनना मतलब कि वैक्ति को हर छेत्र में जीत मिला ऐसे में लोगों को बहुत ही अधिक पसंद आई होंगी और आप सभी के बहुत ही काम आने वाली है ऐसी और भी निरो जानकारी के लिए आप लगातार हमारे चैनल पर बने रहें अगले वीडियो में एक नई जानकारी है और अजबुत जानकारी के साथ फिर से मिलूंगे तब तक के लिए प्यारवड़ नमस्कार दोस्तों